आपको लगता है नहीं, आपको लगता है कि देश की अदालत के पास वो ये सवाल लेके जाएंगे कि उनकी मां के साथ अत्याचार हुआ है तो इसे संवेदनशीलता के साथ नहीं देखा जाएगा?
झूठे झूठे एलिगेशंस लगा रहे हैं।
आपको लगता है कि उस केस में उनके साथ न्याय नहीं होगा?
देखिए देखिए मीडिया ट्रायल अब अब वो अभी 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 गोदी मीडिया को
इसका मतलब कोई भी बात जो उनके खिलाफ जाती हो उसमें वो ये कह देंगे कि यहां तो सिस्टम ही ठीक नहीं चल रहा है, किसी चीज पे भरोसा नहीं है।
देखिए अभी अभी गो, गोदी मीडिया को एक लॉलीपॉप मिल गया है।
नहीं, किसी बात पे भरोसा नहीं है ना।
अब अगला अगला दो तीन महीना अब यही यही आप ढिंडोरा पीटिए, अब यही ढिंडोरा पीटिए अगला दो तीन महीने।
अरे मैडम, किसी बात पे भरोसा नहीं है आप लोगों को, आपको भरोसा ही नहीं है किसी बात पर। पिता ने आरोप लगाया ना, जो आपके ऊपर आरोप लगाएगा वो आपके लिए झूठा हो जाएगा।
देखिए सुशांत सिंह राजपूत का जो एलिगेशन लगे, जो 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 मर्डर वर्डर ये वो झूठे साबित हुए हैं।
अरे आप भी तो बताइए ना, आप भी तो बताइए। मैं इन दो केसेस का कंपैरिजन हो सकता है, इन दो केसेस का कंपैरिजन हो सकता है क्या?
वो पूरा मीडिया ट्रायल चला है तीन महीने तक, पूरा झूठा साबित हुआ है।
मैंने आपसे पहला सवाल ये पूछा था, कौन सी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी shehla rashid चलाती है? कौन उनको ये बताता है कि सेना ने 20 लोगों को उठाया है? किस आधार पर वो ये आरोप लगा देती हैं? सवाल नहीं पूछा जाएगा उनसे।
अब देखिए अभी अभी गोदी मीडिया को एक गाजर का टुकड़ा मिल गया है।
नहीं, किस आ, किस आधार पर ये आरोप लगा देती हैं वो? कैसे उन्होंने कह दिया कि देहरादून में जो है 20 कश्मीरी लड़कियों को जो है लोग बंधक बना रहे हैं? कहां से देखा उन्होंने ये? क्या वो मौजूद थी उस जगह पर?
टॉपिक
कैसे पता है उनको ये?
देखिए मैं क्या ट्वीट करती नहीं ट्वीट करती उसके बारे में
उनको ये बताने वाला कौन है? अगर वो देश विरोधी बयान देंगी तो उनसे सवाल हम पूछेंगे। और उनके पिता ने आरोप लगाए हैं, किसी मीडिया ने ये आरोप नहीं लगाया। उनके पिता आरोप लगाने आएंगे तो उस पर सवाल पूछे जाएंगे उनसे।
उनके पिता उनके पिता के साथ उनके जो निजी संबंध ठीक नहीं है, ये अभी पूरी दुनिया हमें ये बात पता नहीं थी, लेकिन हमें कल जब ट्वीट पढ़े तब हम लोगों को समझ में आया कि उनके निजी संबंध जो हैं वो ठीक नहीं है, बहुत दरार है उनके रिश्ते में और वो इस बात का फायदा उठा रहे हैं, इस बात का ये फायदा उठा रहे हैं।
हम निजी संबंधों पर बात नहीं कर रहे हैं। उनके पिता पैनल पर बैठे थे, मैंने उनसे पहला सवाल ये पूछा था। उनके निजी संबंधों पर हम बात नहीं कर रहे हैं। हम ये पूछ रहे हैं कि अगर पिता ने देखा है कि 3 करोड़ की फंडिंग हो रही है तो ये पैसा कहां से आ रहा है, इसकी जांच होनी चाहिए, बात ये हो रही है। लेकिन आप डिफेंड किस आधार पर कर रही हैं ये देखिए।
अरे आपका चैनल मुझे कॉल किया है, मैं खुद नहीं आई ना टीवी पे,
कम से कम, कम से कम अपने गिरेबान में भी झांकना पड़ेगा ना shehla rashid को।
तो करिए।
ठीक है sangeet ragi साहब, देखिए जो, जो तस्वीर यहां पर उभरती है, ठीक है sangeet ragi साहब, जो ये आरोप लग रहे थे कि पैसा देकर विदेशी फंडिंग के आधार पर कश्मीर की जमीन में वापस अलगाववाद की आंधी को सुलगाया जाए, जब इस तरह के केसेस सामने आते हैं तो क्यों नहीं फिर इस मामले को जोड़कर देखा जाएगा?
आप, आपको इतना शक है, अगर आप ही लोग जूरी बन रहे हैं, जज बन रहे हैं, फिर नेपोटिज्म है, फिर ये आपको अपना प्रोग्राम चलाना है, आपको टीआरपी चलाने, आप कराइए जज के तौर।
देखिए, आपके पैनलिस्ट ने आपके किसी भी सवाल का सीधा उत्तर नहीं दिया। ले देकर के बात यह आई कि ये घर का मामला है, पारिवारिक मामला है और इसे पब्लिक में, जिसको कहते हैं पब्लिक में उजागर नहीं करना चाहिए था। ये एक बहुत गलत बात है। देखिए, डोमेस्टिक वायलेंस का मामला अपनी जगह है, उस पर सरकार या जो भी आ, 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 जो जो एजेंसी है उस पर काम करेंगी, ये मामला भी जुडिशरी में जाएगा। लेकिन आप, ये बड़ा आसान काम होता है, चूंकि पिता एक डोमेस्टिक वायलेंस में इन्वॉल्व थे इसलिए उनके सारे आरोप खारिज कर दिए जाते हैं। यदि आप खारिज करने जाएंगे तो फिर shehla rashid के जो पीछे के बैकग्राउंड है उनको भी जोड़ करके देखना पड़ेगा। जेएनयू के अंदर भारत विरोधी नारे का नेतृत्व उन्होंने किया, आपने आपने देहरादून का की बात की, सीएए को आप देख लीजिए, कश्मीर के अंदर एक के बाद एक ट्वीट, फिर उसके बाद उनके संबंधों को देख लीजिए, वो किनके साथ संबंध है। जो इंजीनियर राशिद है उनके बारे में सब कोई जानता है, हम आपने आपके टेलीविजन पर भी कई बार उनके साथ हम लोगों ने डिबेट किया है, वो किस प्रकार से भारत विरोधी आ, आग उगलते हैं ये सबको मालूम है। तो ऐसी स्थितियों में, और ये भी सबको पता है कि आईएसआई हवाला के माध्यम से पैसा कश्मीर में उड़ेल रही है ताकि वहां पर फिर से जो 5 अगस्त 2019 के बाद से जो वहां पर स्थितियां बदली हैं।
sangeet ragi जी, मैं एक थोड़ा सा बड़ी पिक्चर की तरफ आपको लेकर जाना चाहती हूं। वो बड़ी पिक्चर ये कि कश्मीर में धारा 370 हटने के बाद जिस तरह की गतिविधियां हुई, अगर बीते महीने भी देखा जाए, जो गुपकार गैंग जिस तरह से एक्टिव हुआ है, चुनौती यहां पर यह दिखाई देती है कि एक तरफ तो जो भरमाया जा रहा है वहां की जनता को या प्रयास होते हैं वो एक तरफ, लेकिन दूसरी तरफ जो पढ़े लिखे लोग हैं, ऐसे लोग जो वाकई अगर सही दिशा में काम करें तो कश्मीर का भविष्य, वहां की हकीकत, वहां की जमीन, वहां पर स्थितियां बेहतर हो सकती हैं। अगर इस तरह के लोग वाकई ऐसी विदेशी फंडिंग में इन्वॉल्व हैं जिसकी जांच होनी चाहिए, सबसे पहली बात तो ये है, अगर वाकई ऐसा है तो ये तो सरकार के लिए बहुत बड़ी चुनौती है कि आप ऐसे हालात को कैसे काबू करेंगे।
देखिए, मुझे लगता है कि सरकार इन सारी चुनौतियों से ही निपट रही है। कश्मीर के अंदर कोई एक नहीं है, कम से कम सड़सठ ऐसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, छोटे मोटे, कोई डॉर्मेंट है, कोई बहुत एक्टिव है, और ऐसे ऐसे उमर खालिद हैं, shehla rashid हैं, जेएनयू की एक पूरी ब्रिगेड है। कश्मीर के कश्मीर से आने वाले छात्रों का भी एक अपना ब्रिगेड है जो, जो इस प्रकार की गतिविधियों पर हमेशा सेमिनार करते रहते हैं, हमेशा आंदोलन को हवा देने की कोशिश करते हैं, पैम्पलेट छापते हैं। ये और बात है कि भारत सरकार पहले नहीं काम करती थी, जेएनयू एडमिनिस्ट्रेशन पहले नहीं काम करता था। आपने देखा होगा कि विगत 3-4 साल के अंदर उन पर काफी नकेल चढ़ाई गई है। वहां के शिक्षक इसमें शामिल होते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी और बाकी अन्य जगहों के शिक्षक इसमें शामिल होते हैं जो इस आंदोलन को हवा देते हैं। और ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि ये सारे एक्सट्रीम वामपंथ से जुड़े हुए जो बौद्धिक वर्ग है ये इनका समर्थन करते हैं।